दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Aadhaar Universal Client Software के बारे में। तो दोस्तों, आपको पता है अभी जो आधार सॉफ्टवेयर चल रहा है दोनों मोड पे काम होता है, एक है ECMP and दूसरा है UCL mode पे। तो बहुत जल्द एक और अपडेट आने वाला है जो Aadhaar Universal क्लाइंट के नाम से Launch होगा एंड उसी के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको डेमो देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, मैं हूं शुभंकर, अब देख रहे हो technicalepisodepro YouTube channel. तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Aadhaar Universal Client Software क्या है, तो इसमें आपको क्या काम करने के लिए मिलेगा, क्या अपडेट होगा, तो सब कुछ हम इस वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे। तो मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ, Aadhaar Universal क्लाइंट एक सॉफ्टवेयर है। तो अभी जो आधार सॉफ्टवेयर चल रहा है ECMP and UCL, ECMP mode पे ऑफलाइन बेसिस पे काम होता है, जैसे कि बैंक, पोस्ट ऑफिस, ASK, इन सभी पे जो सेंटर चल रहा है तो ECMP mode पे वो लोग काम कर रहा है। एंड उसी सॉफ्टवेयर पे एक और मोड है जिसको बोला जाता है UCL। तो CSC bank BC जो VLE है उनके लिए UCL mode चालू किया गया था एंड जो UCL mode पे CSC VLE काम करता है। तो UCL पे ऑनलाइन मोड पे काम होता है एंड कुछ डेमोग्राफिक डिटेल्स ऐसे आप अपडेट कर सकते हो, जैसे कि मोबाइल नंबर अपडेट करना, ईमेल आईडी अपडेट करना, एड्रेस चेंज करना, तो ये सारे काम UCL mode पे होता है। तो पहले नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, ये सारे करेक्शन भी UCL mode पे होता था, अभी इसको डिसेबल कर दिया गया है। तो बहुत जल्द यूनिवर्सल क्लाइंट सॉफ्टवेयर आने वाला है एंड अभी के टाइम पे जो सॉफ्टवेयर चल रहा है इसका वर्जन है 181 है। तो बहुत जल्द ये जो वर्जन है अपडेट होगा, न्यू वर्जन रिलीज हो जाएगा। UIDAI के तरफ से ऑफिशियली नोटिफिकेशन दे करके बता दिया गया है। तो बहुत जल्द जो सॉफ्टवेयर का वर्जन होने वाला है 182 होने वाला है। तो 182 वर्जन यानी यूनिवर्सल क्लाइंट सॉफ्टवेयर का इंटरफेस किस तरह का होगा तो वो हम देखने की कोशिश करते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो आप स्क्रीन पे अभी देख सकते हो दोस्तों, जैसे आप यूनिवर्सल क्लाइंट सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे आपके सामने दो ऑप्शन शो करें, एक है यूनिवर्सल क्लाइंट एंड दूसरा है ECMP। तो बहुत जल्द हम लोग यूनिवर्सल क्लाइंट पे काम करने वाले हैं। तो जैसे आप ओपन करोगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, तो आपको यूनिवर्सल क्लाइंट पे क्लिक करना होगा। तो जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। देखिए ये जो इंटरफेस है बहुत ही जानी पहचानी लग रहा है। माई आधार पोर्टल का जो इंटरफेस है यूनिवर्सल क्लाइंट पे भी आपको इसी तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा।
तो यहाँ पर देख सकते हो आप दोस्तों, स्टेप वन स्टेप टू दोनों स्टेप से आपको प्रोसेस करना पड़ेगा, तभी जाके आपका जो Aadhaar Universal Client Software है सक्सेसफुली सिंक होगा एंड आप सारे काम कर पाओगे। फर्स्ट स्टेप में क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पर फेस एंड फिंगर, तो फिंगर को आपको सिलेक्ट करना होगा, उसके बाद जो आपका फिंगरप्रिंट है यहाँ पर देना होगा। तो दूसरे स्टेप पे आपको क्या करना होगा दोस्तों, दूसरे स्टेप पे आपको ओटीपी से वेरीफाई होना पड़ेगा। जैसे आपका आधार कार्ड पे जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्चा शो करेगा, कैप्चर को एंटर करके ओटीपी को एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे आपका जो यूनिवर्सल क्लाइंट सॉफ्टवेयर है सक्सेसफुली सिंक हो जाएगा। सिंक होते ही आपके सामने इस तरह का एक डैशबोर्ड आ जाएगा। देखिए new enrolment, update and value added service. अभी के टाइम पे क्या होता है दोस्तों, new enrolment life cycle changes, लेकिन यूनिवर्सल क्लाइंट में कुछ चेंजेस किया गया है, कुछ बदलाव किया गया है, तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। न्यू एनरोलमेंट, जहाँ से आप न्यू आधार कार्ड बना सकते हो, H O F base, child enrolment कर सकते हो, वगैरह वगैरह जो काम है कर सकते हो। एंड अपडेट में देखिए आप डेमोग्राफिक अपडेट कर सकते हो, बायोमेट्रिक अपडेट कर सकते हो। तो यूनिवर्सल क्लाइंट आने के बाद जो CSC bank BC VLE है उनको इस अपडेट के सेक्शन पे जाना पड़ेगा। एंड देखिए डेमोग्राफिक अपडेट है, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे आपका जो नेक्स्ट स्टेप है ओपन हो जाएगा। एंड वैल्यू एडेड सर्विस में आपको क्या मिलेगा मैं वो भी आपको बता देता हूँ। जैसे कि डॉक्यूमेंट अपडेट, अभी के टाइम पे जो ucl software है पहले डेमोग्राफिक अपडेट है, उसके बाद डॉक्यूमेंट अपडेट है, उसके बाद प्रिंट आधार है। तो document update value added service के अंडर आपको देखने को मिल जाएगा। फाइंड आधार आपको देखने को मिल जाएगा। फाइंड आधार मतलब आधार प्रिंट कर सकते हो। उसके बाद देखिए पीवीसी कार्ड, तो पीवीसी कार्ड का भी ऑप्शन यूनिवर्सल क्लाइंट सॉफ्टवेयर में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए एक्टिवेट आधार, यानी जो आधार इनएक्टिवेट है, जो बायोमेट्रिक लॉक है वगैरह वगैरह जो प्रॉब्लम होता है, तो इस ऑप्शन के माध्यम से आप वो सारे काम कर पाओगे। तो चलिए हम नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, एक एनरोलमेंट या अपडेट जो भी कर रहे हो आप, उसके बाद जब आप मोबाइल नंबर एंटर करोगे ना, यहाँ पर एक न्यू ऑप्शन आएगा ओटीपी वैलिडेशन या ओटीपी वेरीफाई का। अभी के टाइम पे क्या होता है दोस्तों, आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर है मास्क हो चुका है, कहीं पर भी आप कोई काम करने के लिए चले जाओ, आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर होना मैंडेटरी है। तो बहुत टाइम पे क्या होता है, आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर अपडेट करते हैं वो गलती से मिस्टेक से दूसरे नंबर ऐड हो जाता है या कुछ गलती हो जाता है। तो उस ऑप्शन को हटाने के लिए UIDAI ने इसका सॉल्यूशन ढूंढ निकाला है एंड एक न्यू ऑप्शन ऐड कर दिया है OTP verify का। जैसे आप फ़ोन नंबर एंटर करोगे उसी नंबर पे OTP जाएगा, OTP को आपको वेरीफाई करना पड़ेगा, तभी वो मोबाइल नंबर सक्सेसफुली ऐड होगा। मान लीजिए आप गलत नंबर ऐड कर देते हो तो OTP नहीं जाएगा, OTP verify नहीं होगा, तो गलत नंबर भी अपडेट नहीं होगा। तो यहाँ पर आपका जो डेटा है सही से करेक्शन हो पाएगा या सही से अपडेट हो पाएगा। तो OTP verify करने के बाद जो भी आपको चेंजेस करना है वो सारे फिल करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में प्रोसेस करना है। प्रोसेस करते देखिए प्रीव्यू पेज आ जाएगा। प्रीव्यू पेज पे आपको यहाँ पर देखिए स्टेप वन, स्टेप टू। स्टेप वन में देखिए आपको एक्नॉलेजमेंट स्लिप स्कैन करना है। स्टेप टू में देखिए एनरोलमेंट फॉर्म स्कैन करना है। अभी के टाइम पे क्या होता है, स्टेप वन टू इस तरह का ऑप्शन देखने को आपको नहीं मिलता है। सिर्फ क्या होता है, Aadhaar enrolment form and acknowledgement slip दोनों स्कैन करके अपलोड करके सबमिट करना होता है। जैसे आप सबमिट करते हो आपका जो एप्लीकेशन है, आपका जो एनरोलमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है। एंड इसके बाद UCL mode पे अगर काम होता है तो एक और ऑप्शन आता है पैक कोड वैलिडेशन का। जो CSC VLE है डिजिटल सेवा पोर्टल से उनको पैक कोड जनरेट करना पड़ता है अपने UCL ID को देकर। उसके बाद उस पैक कोड को यहाँ पर वैलिडेशन करना पड़ता है। जिस तरह से OTP validation का बॉक्स खुलता है उसी तरह से यहाँ पर एक पैक कोड का बॉक्स खुल जाएगा, वहीं पर आपको पैक कोड वैलिडेशन करना है, तभी जाके आप प्रिंट कर सकते हो एंड इस पेज को ओपन कर सकते हो एंड एक्सेस कर सकते हो। तो यूनिवर्सल क्लाइंट में भी कुछ इसी तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। इसी तरह से आप अपडेट कर पाओगे। तो मैं यूनिवर्सल क्लाइंट का जो इंटरफेस है आप लोगों को दिखाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपको कुछ क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। कब तक रिलीज होगा अगर आपको जानना है तो कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट कर सकते हो, उसका आंसर मैं ज़रूर दूंगा। तो यूनिवर्सल क्लाइंट आने के बाद CSC VLE का भी अब बहुत दिन से इंतजार है, जैसे कि नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, इसको अभी बंद कर दिया गया है UCL mode पे। तो हमें उम्मीद है, आशा है कि यूनिवर्सल क्लाइंट आने के बाद फिर से नाम, gender, date of birth correction होने लगेगा, क्योंकि अभी यूनिवर्सल सॉफ्टवेयर में कुछ अपडेट कर रहा है, तो इसलिए इस सभी को डिसेबल करके रखा गया है एंड ये जो बीटा वर्जन में अभी टेस्टिंग चल रहा है, जैसे इसका टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगा ये जो कंप्लीट वर्जन है लॉन्च हो जाएगा एंड ऑटोमेटिकली ECMP वर्जन में 181 के जगह 182 हो जाएगा एंड यूनिवर्सल क्लाइंट को आप एक्सेस कर पाओगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही आपको बताना था। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर यूनिवर्सल क्लाइंट के बारे में और भी कुछ जानना है तो कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक अपडेट के साथ।